हम प्रोक्रेस्टिनेट क्यों करते हैं? यानी कि ताखीर करना। वो काम जो ज़रूरी है हमें करना है, हमें पता है कि हमें करना है, लेकिन हम उसे प्रोक्रेस्टिनेट करते हैं, टालते रहते हैं। देखें, हम एक ऐसी दुनिया में इस वक्त रह रहे हैं ना कि जहाँ पर आपसे एक बात कही जाती है कि आप सब कर सकते हैं, you can do anything. Motivational speech आप लोग देखते हैं, ठीक है, उसमें आपसे कहा जाता है कि भाई जितना ज़्यादा करना चाहो तुम कर सकते हो, ये तुम्हारी सुस्ती है, तुम्हारी काहिली है कि तुम कर नहीं पा रहे हो। वो फलां बंदे को देखो, वो उसने क्या कुछ अचीव नहीं कर लिया ना, क्या कुछ नहीं करके बैठा हुआ है वो, एक तुम ही निकम्मे उस दुनिया में। देखिए, मोटिवेशनल स्पीच के अलावा रिसर्च पेपर्स भी पढ़ा करें, न्यूरो साइंस पर पढ़ा करें, अपने दिमाग के बारे में पढ़ें कि आखिर आपका जो brain है, अल्लाह का जो बनाया हुआ इतना खूबसूरत डिज़ाइन है, इतना इंटेलिजेंट डिज़ाइन है, ये काम कैसे करता है, इसकी क्या लिमिटेशंस हैं। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कमेंट मेरे पास आया था जो कि खतीजा ज़फ़र का कमेंट है, और खतीजा इस कमेंट में कहती हैं कि मेरा एक और भी इशू है कि मैं स्टूडेंट हूँ तो मेरे गोल ज़्यादा हैं, जब स्टडी करने लगती हूँ तो वो मोटिवेशन जो मैंने ली वो ख़त्म होने लगती है और स्टडी में भी दिल नहीं लगता और इंटरेस्ट ख़त्म होने लग जाता है और सारा दिन ऐसे ही गुजर जाता है और ये सेम स्ट्रेटजी हो रही, मैं इसको चेंज करने की कोशिश कर रही हूँ लेकिन नहीं हो रहा, सेम मिस्टेक हो रही है, टाइम वेस्ट हो जाता है, टाइम वेस्ट होता जा रहा है, प्लीज़ इसमें मेरी हेल्प कर दें। खदीजा का ये पूरा मैसेज पढ़ने का मकसद ये था कि इस मैसेज में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है। मुझे बहुत अच्छा लगा कि खदीजा ने इस आ, मसले पर आवाज़ उठाई और मैं ख़ुद भी बज़ात ख़ुद भी पर्सनली इस मसले से गुजर चुकी हूँ अपने स्टूडेंट लाइफ में। इस पूरे मैसेज में सबसे इम्पॉर्टेंट जो पॉइंट है ना वो है मेरे गोल बहुत ज़्यादा हैं। ये जो लाइन है ना, अगर खदीजा ये नहीं लिखती तो शायद मुझे उनकी प्रॉब्लम के बारे में ना आ, सही से समझ में नहीं आता। और आज मैं इस वीडियो के थ्रू इसी पर बात करने वाली हूँ कि आपका brain प्रोक्रेस्टिनेट क्यों करता है, वो क्या वजूहात हैं जिसकी बिना पर आपको पता है कि आपने क्या करना है, लेकिन आप में वो एनर्जी, वो मोटिवेशन नहीं होती कि आप स्टेप लें और उस काम को अंजाम दे सकें। खासकर स्टूडेंट लाइफ में स्टडी को लेकर, अपने असाइनमेंट्स को लेकर, अपने एग्जाम्स को लेकर आप बहुत ज़्यादा प्रोक्रेस्टिनेट करते हैं। ये आपका माइंड है, ये आपकी फैंटेसी है कि मैं सब कुछ कर सकता हूँ, लेकिन जो आपका दिमाग है ना उसकी कुछ लिमिटेशंस हैं। वो दिमाग अपने अंदर पूरी हिस्ट्री लेकर बैठा हुआ है। कौन सी हिस्ट्री? जी हाँ, हमसे पहले जो एंशिएंट्स थे, जो हमसे पहले के लोग थे, जो हंटर गैदरर्स थे, जिनका लाइफस्टाइल हमसे बिल्कुल मुख्तलिफ था, पहले ये सब कुछ नहीं था, ये बिल्डिंग्स वगैरह नहीं थी। तो आपका जो brain है ना वो दरअसल, आप तो मॉडर्न दुनिया में आ गए, आपने तो बिल्डिंग्स बना ली, जो है ना वो टाई लगा ली, कोट पैंट पहन लिया, आप तो मॉडर्न हो गए, लेकिन आपका जो brain है ना वो इतना मॉडर्न नहीं है, उसकी कुछ लिमिटेशंस हैं, काम करते वक्त उसके कुछ असूल हैं।
मैं हमेशा आप सबसे कहती हूँ कि एनर्जी बहुत कीमती होती है और ये मैं नहीं कहती, ये हमारा दिमाग कहता है। और यही वजह है कि आपका जो दिमाग है ना, वो अल्लाह ने ऐसे डिज़ाइन किया है कि वो एनर्जी को बहुत सोच समझ कर लगाता है। जब उसे लगे कि आप किसी ऐसी जगह एनर्जी लगा रहे हैं जहाँ से उसको उसको कोई रिजल्ट्स नहीं मिलने वाले, जहाँ से उसको कोई नताइज नहीं मिलने वाले, जहाँ पर क्लैरिटी नहीं है, तो ये वहाँ एनर्जी नहीं लगाता। मैं आपके साथ तीन ऐसे पॉइंट शेयर करने वाली हूँ जिसके थ्रू आपको ये बात समझ में आ जाएगी कि आप प्रोक्रेस्टिनेट क्यों कर रहे हैं और क्यों आपका पढ़ाई में दिल नहीं लग रहा, क्यों सारा दिन ज़ाया हो जाता है लेकिन आपका पढ़ाई में दिल नहीं लगता। और ख़ासकर वो बच्चे जो कहते हैं कि हम बाकी के काम तो कर लेते हैं, उसमें हमें मसला नहीं होता, लेकिन जब भी हम पढ़ने बैठते हैं या असाइनमेंट या प्रोजेक्ट करने बैठते हैं तो हमें anxiety शुरू हो जाती है। तो ऐसा क्यों होता है? इस मसले को मैं तीन स्टेप्स में एक्सप्लेन करने वाली हूँ आपके साथ। सबसे पहले तो जान लें कि जो anxiety है ना, ये कोई बीमारी नहीं होती, ये आपके brain का एक नेचुरल रिस्पॉन्स होता है। उन मामलात की जानिब जहाँ पर brain को लगता है कि ख़तरा है या मसला है या क्लैरिटी नहीं है या फिर आपका brain हिचकिचा रहा होता है, उसको लगता है कि नहीं यहाँ पर फेयर है या फिर कोई भी ऐसा इंटेंस इमोशन वहाँ पर मौजूद होता है जिसकी वजह से आपकी आपके जो brain का रिस्पॉन्स होता है वो anxiety होता है। अब जब आप खदीजा की तरह बहुत सारे गोल्स बना लेते हैं, ठीक है, अपनी प्लेट में अपनी सकत से ज़्यादा खाना डाल देते हैं, तो आपका जो brain है ना, वो जब इतने सारे गोल्स को देखता है ना, तो वो कहता है कि भाई ये तो अनरियलिस्टिक है, ये मुमकिन ही नहीं है, हम कैसे करेंगे ये, कोई क्लियर प्लान नहीं है, कोई रूटीन नहीं है, कोई शेड्यूल नहीं है, कोई हैबिट्स नहीं है आपकी, और आपने इतने सारे गोल्स अपने बना लिए कि मैंने ये भी करना है, मैंने ये भी करना है, मैंने ये भी करना है। और जब brain पर इतना सारा प्रेशर आता है ना, जब उसको लगता है कि इतना सब कुछ करना है, तो वो anxiety में चला जाता है। ये उसका रिस्पॉन्स होता है उन बहुत ज़्यादा गोल्स की तरफ जो क्लियर नहीं है, जिसको करने की आप में एबिलिटी नहीं है। ठीक है, हो सकता है कि आपने कुछ ऐसे गोल सेट किए हो जो बहुत कंपेटिटिव हो, जिसमें बहुत ज़्यादा हाई किस्म के कॉन्सेप्ट चाहिए हो, लेकिन आप इतनी जो है ना, आप में इतनी सकत, इतने कंपेटिटिव नहीं है आप, या आपकी इतनी एबिलिटी नहीं है, आपको कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आ रहा, तो वो जो गैप है ना इतना बड़ा कॉन्सेप्ट में और आपकी एबिलिटी के बीच में, वो समटाइम्स आपके brain को anxiety में लेकर जाता है। तो सबसे पहले आपने करना क्या है, सबसे पहले आपने अपने गोल्स को कम करना है। जी हाँ, कम करें। जितने ज़्यादा गोल्स होंगे कुछ भी अचीव नहीं कर पाएंगे। कम गोल्स, क्वालिटी टाइम और प्लानिंग होनी चाहिए। ऐसा मेरे साथ अपनी लाइफ में हो चुका है। मैं एक टेस्ट की तैयारी कर रही थी और वो टेस्ट काफ़ी मुश्किल था, और चूंकि मेरे पास कोई क्लियर प्लान नहीं था, और मुझे मुझे उन तमाम तर सब्जेक्ट्स की कोई इतनी इन्फॉर्मेशन भी नहीं थी। तो जब भी मैं अपने brain से बोलती कि मुझे पढ़ना है तो वो मैं anxiety में चली जाती। बाकी सारे काम सही हो रहे होते थे। मैं बुक्स पढ़ती, मैं और भी बहुत सारे काम कर रही थी उस दौरान, वो सब हो रहे होते थे। लेकिन मैं जब भी पढ़ने बैठती हूँ, खासकर वो वाले सब्जेक्ट्स पढ़ने बैठती ना तो मुझे anxiety होती। उस टाइम पर मुझे इस बात का अंदाज़ा नहीं था कि मेरे साथ क्या हो रहा है। मैं अपने आप को गालियाँ देती कि मैं सुस्त हूँ, मैं काहिल हूँ, मुझसे पढ़ा नहीं जा रहा, मैं सीरियस नहीं हूँ अपने फ्यूचर को लेकर। लेकिन आज मुझे समझ में आता है कि दरअसल प्रॉब्लम क्या थी। दूसरा पॉइंट है Mental bandwidth. Mental bandwidth का मतलब ये होता है कि जैसे आपकी बॉडी की, आपकी जो फिजिकल एनर्जी है, उसकी एक लिमिट होती है। अगर आप बहुत तेज़ भागते हैं तो उसके बाद आपकी एनर्जी एग्जॉस्ट हो जाती है और आपको आराम की ज़रूरत होती है। वैसे ही आपकी माइंड की भी ना, आपके brain की भी ना एक कैपेसिटी होती है, उसकी एक एक हद होती है, एक लिमिट होती है अटेंशन देने की, फोकस करने की, नए कॉन्सेप्ट्स को समझने की। और जब वो चीज़ हद से ज़्यादा हो जाए ना, बहुत ज़्यादा मुश्किल चीज़ है और वो बहुत ज़्यादा है, तो आपका brain एग्जॉस्ट हो जाता है। उसके बाद वो हार मान लेता है, वो anxiety में चला जाता है। और जब हमारी Mental Bandwidth एग्जॉस्ट हो जाए ना, तो फिर हम बहुत ज़्यादा पुअर डिसीजंस लेते हैं। पुअर डिसीजंस मतलब हम क्या करते हैं, हमें anxiety होती है क्योंकि हमें पढ़ना भी है, फोकस करना है, लेकिन हमारी Mental Bandwidth एग्जॉस्ट हो गई है, तो फिर हम क्या करते हैं, हम सोशल मीडिया की तरफ जाते हैं, हम कोई भी चीप सोर्स की तरफ जाते हैं, कुछ भी जंक फूड खाते हैं, क्योंकि उस वक्त हमारे brain के पास जो हमारी कॉग्निटिव एबिलिटीज होती है ना, जो थिंकिंग brain है, जो सही गलत में फैसला करता है, वो एग्जॉस्ट हो जाता है। उसको फिर समझ में नहीं आता कि क्या सही है क्या गलत है। वो कहता है भाड़ में जाए असाइनमेंट, भाड़ में जाए एग्जाम, हमें तो सोशल मीडिया कंज्यूम करना है, दोस्तों के साथ गपशप लगानी है। क्यों? क्योंकि आपके उस वक्त आपकी जो Mental Bandwidth है, जो आपका brain है, उसके पास सही गलत में पहचान करने की एनर्जी खत्म हो जाती है। इसलिए अपने Mental Bandwidth का बहुत ख्याल रखें और जब भी कोई मुश्किल कॉन्सेप्ट पढ़ें, उसको समझें, तो अपने आप को रेस्ट दें। एक घंटा पढ़ने के बाद एक घंटे से ज़्यादा कभी ना पढ़ें, हमेशा एक घंटा पढ़ें, अलार्म सेट करें, एक घंटा पढ़ लिया फिर रेस्ट, brain को रीसेट करें, अपनी Mental Bandwidth को थोड़ा सा रिलैक्स होने दें, ताकि उसके बाद जब आप कोई कॉन्सेप्ट पढ़ें तो वो आपकी समझ में आए। प्रोक्रेस्टिनेट करने की बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं। मैंने उसमें से ये वजह बताई जो खदीजा को जो मसला है, जो मुझे मसला था, लेकिन बहुत से ऐसे बच्चे होंगे जिनको ट्रॉमा से गुजरना पड़ा होगा अपनी लाइफ में, या जिनके घर में और ऐसे मसले मसाइल होंगे जो उनको बहुत ज़्यादा फाइट और फ्लाइट मोड में रखते होंगे। क्योंकि ट्रॉमा एक ऐसा, एक ऐसी स्टेट है कि जिसमें अगर कोई बच्चा होता है ना, तो वो अच्छे डिसीजन नहीं ले सकता, उसकी जो एनर्जी है वो सारा फाइट और फ्लाइट में मोड में रहते हुए ज़ाया हो जाती है, तो वो प्रोक्रेस्टिनेट करता है।
एक बात याद रखिएगा हमेशा कि Less is More. जी हाँ, जितना कम होगा उतना बेहतर होगा। आप बोलेंगे ये क्या बकवास है? ये बकवास नहीं है, ये टॉइज्म का फलसफा है। अगर आप चाहते हैं कि अपने गोल्स को अचीव करें तो कम गोल्स रखें। कम गोल्स आपको आपके brain पर भी जो है ना वो असरअंदाज नहीं होते, उसको एग्जॉस्ट नहीं करते, आपकी Mental Bandwidth को भी तकलीफ नहीं पहुंचाते और आपकी सेल्फ एस्टीम को भी तकलीफ नहीं पहुंचाते। जब आपके गोल्स बहुत ज़्यादा होते हैं ना और आप फेल होते हैं, ठीक है, तो आपका जो आर ए एस सिस्टम है, यानी कि रेटिकुलर एक्टिवेटिंग सिस्टम जो कि आपके brain में होता है, वो फिर क्या करता है, उसके पास ज़्यादा डाटा किसका होता है, हारने का होता है, नेगेटिविटी का होता है। तो जब भी अगर कोई आपको एक गोल अचीव भी कर लोगे ना, तो भी आपका brain आपको मोटिवेशन नहीं देगा, क्योंकि वो उसका, उसके पास कौन सा डाटा सबसे ज़्यादा है, नेगेटिविटी का, हार मानने का, हार जाने का, anxiety का। तो फिर वो ना आपको मोटिवेशन नहीं देता उस काम को करने की। क्यों? क्योंकि उसका सारा फोकस कहाँ होता है, नेगेटिविटी पर। तो अपने आर ए एस सिस्टम को जानबूझकर प्रैक्टिस करके पॉजिटिव अचीवमेंट्स की तरफ लेकर आए, चाहे छोटी सी चीज़ ही क्यों ना अचीव की हो आपने, अपने R S, R A S system को ये समझाएं, अपने आप को बताएं कि देखो ये अचीवमेंट है, ये सक्सेस है। और जब आप छोटी-छोटी चीज़ों को अपने सामने रखते हैं ना, और छोटी-छोटी चीज़ों, चीज़ों को जब आप अचीव करते हैं तो उससे समंदर बनता है। लेकिन याद रखें, अगर किसी बहुत बड़ी चीज़ की तरफ छलांग मारेंगे ना तो कभी भी उसे अचीव नहीं कर पाएंगे और आपकी सेल्फ एस्टीम, आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस हमेशा गिरता जाएगा। किसी का कॉन्फिडेंस गिराने का एक ही हथियार है, फेलियर। कंटिन्यूअस फेलियर, कॉन्फिडेंस खत्म हो जाता है। अगर आप बार-बार मुसलसल चीज़ों में फेल हो रहे हैं ना, चाहे आप कितने ही कॉन्फिडेंट इंसान क्यों ना रहे हो, चाहे आपका बचपन कितना ही बेहतरीन क्यों ना रहा हो, लेकिन बार-बार फेलियर आपसे आपका कॉन्फिडेंस छीन लेता है। इसलिए ऐसे गोल्स बनाएं जो आप अचीव कर सके, ताकि आपके अंदर कॉन्फिडेंस आए। तो ये जो टाइज्म का फलसफा है ना कि Less is More, यानी कि कम में ही बेहतरी है आपकी, ठीक है, तो इसको मजाक ना समझें, इसको वू वे बोलते हैं, यानी कि एफर्टलेस एक्शन, वो एक्शन जिसको बहुत मुनासिब तरीके से लिया जाए, जिसमें बहुत ज़्यादा एफर्ट ना लगाई जाए, जिसमें बहुत ज़्यादा लालच ना हो, जिसमें बहुत ज़्यादा ग्रीड ना हो कुछ करने की, कुछ कर दिखाने की, दुनिया को प्रूव करने की। आपको किसी को कुछ भी प्रूव करने की ज़रूरत नहीं है, आप जो हैं जैसे हैं बेहतर हैं, बहुत बेहतर हैं, ठीक है। हाँ, बाकी अगर कुछ लाइफ में सीखना है, लर्निंग है या कुछ गलतियां हो रही हैं, उनको ठीक करना हम सब इंसानों का फ़र्ज़ है। लेकिन इसका ये मत, इस वक्त अगर आपसे कुछ गलतियां हो रही हैं तो इसका ये मतलब नहीं कि आप कोई, अ, जो है ना वो, अ, फ्लॉड किस्म के इंसान हैं, ऐसा नहीं है। अपने ऊपर भरोसा रखें और कम और छोटी चीज़ों को अहमियत दें, उनको अचीव करें ताकि आपके अंदर कॉन्फिडेंस आए।
और ये जो मोटिवेशनल वीडियोस है ना, जो आपसे कहते हैं कि आप सब कर सकते हैं, सब हो सकता है, नहीं, ये ना देखें। आप कभी कभार ना सब नहीं कर सकते और सब करने बैठेंगे ना तो कुछ भी नहीं कर पाएंगे, क्योंकि अगर आपका माइंड इस फैंटेसी में रहता है कि मैं सब कर सकता हूं, लेकिन आपका brain इस फैंटेसी में नहीं रहता। उसकी अपनी, उसका अपना एक सिस्टम है, एक निज़ाम है, उसका अपना एक तरीका है काम करने का, वो बहुत इंटेलिजेंट डिज़ाइन है। वो जो है ना आपकी बातों पे नहीं चलता, ठीक है। उसको पता है कि क्या रियलिस्टिक है, क्या अनरियलिस्टिक है, कौन सा प्लान आपका एग्जीक्यूट किया जा सकता है तो उस पर वो अपनी एनर्जी लगाने के लिए तैयार है, और कौन सा प्लान आपका एग्जीक्यूट नहीं हो सकता, वो बस आपकी फैंटेसी है तो वो उस पर एनर्जी नहीं लगाता और anxiety में चला जाता है। I hope कि खदीजा अपने गोल्स को कम करेंगी, अपने टाइम को मैनेज करना सीखेंगी और क्लैरिटी लेकर आएंगी अपने दिमाग में कि वो क्या कर सकती हैं और क्या नहीं कर सकती हैं। और कुछ चीज़ें जिनको वो शिद्दत के साथ पकड़े हुए बैठी हुई कि नहीं मुझे ये करना है, करना है, करना है, वो उसे छोड़ देंगी, उसे let go कर देंगी और जो प्रैक्टिकल उनके गोल्स हैं, जो प्रैक्टिकल अप्रोच है, वो उसके साथ चलेंगी। I hope कि इस वीडियो ने शायद आपको भी मदद की हो अपनी procrastination को समझने में। एक किताब है How to Become a Straight A Student, मैं इस किताब को भी पढ़ रही हूँ और नाइन्टीथ पेज पर हूँ मैं। इसका रिव्यू ज़रूर दूंगी, अगर आप मेरे रिव्यू तक का वेट कर सकते हैं तो कर लें, लेकिन अगर आप खुद पढ़ना चाहते हैं तो इस किताब को पढ़ सकते हैं। अगर आप भी procrastination से गुजर रहे हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि आपके ताखीर करने की वजूहात क्या है। क्या आपकी प्लेट में भी बहुत सारा खाना और आप खा नहीं सकते? क्या आपने भी बहुत सारे गोल सेट कर लिए हैं वो पूरे नहीं हो रहे? मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए और इससे आपको कुछ सीखने को मिला तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इंशाल्लाह अगली वीडियो में मुलाकात होगी, तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Thank you so much.